नमस्कार, खेत खलियान कार्यक्रम में आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है। किसान भाई, नवंबर माह में आप खेत की तैयारी में लगे हुए हैं। रबी का मौसम है और गेहूं की खेती करते हैं। मुख्य फसल बिहार के, खासकर उत्तरी बिहार के लोग गेहूं की फसल करते हैं। गेहूं की फसल वैज्ञानिक तरीके से कैसे करेंगे, कौन-कौन से ऐसी नई तकनीक है जिसके माध्यम से आप उपज बढ़ा सकते हैं, लागत घटा सकते हैं, ये जानकारी देने के लिए हमारे कार्यक्रम में आए हुए हैं डॉक्टर एस एन सिंह, आप वरीय वैज्ञानिक हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा में। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है। इस समय जो हमारे किसान भाई परंपरागत विधि से गेहूं की खेती करते हैं, लागत खासकर देखते हैं कि खाद में, बीज में या मजदूरी में ज़्यादा लगता है, उत्पादन उस हिसाब से नहीं मिल पाता है, जिससे कि किसानों का थोड़ा सा जो लगाव कृषि के प्रति था उससे विमुख हो रहे हैं। तो कैसे लागत को घटा करके और अपनी उपज को बढ़ा के आमदनी बढ़ा सकते हैं, इसका बारे में बताइए।
रबी का मौसम चल रहा है और रबी फ़सलों की बुआई का कार्यक्रम चल रहा है। तो बिहार में खास करके रबी फ़सलों में गेहूँ का स्थान प्रमुख है। हमारे बिहार में करीब करीब सोलह लाख हेक्टेयर में गेहूँ की खेती होती है। जैसा कि आप सभी दर्शक भी जानते हैं कि यहाँ की मुख्य फ़सल जो है धान और गेहूँ है। इसी धान गेहूँ पद्धति के अंतर्गत गेहूँ की व्यापक पैमाने पर खेती की जाती है। तो ऐसा है कि आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि अभी खेती में बहुत ज़्यादा किसानों को मुनाफा नहीं हो रहा है। तो किस तरह से खेती करें कि किसान जो है इससे विमुख नहीं हो, उनको अधिक से अधिक लाभ मिले। तो वैज्ञानिकों के लिए भी एक प्रश्न है कि किसान जो है किस तरह से खेती करे उसको लागत कम हो और मुनाफा ज़्यादा हो। अगर लागत कम हो और मुनाफा ज़्यादा होगा तभी कोई कृषि में इंटरेस्ट लेगा। जहाँ तक गेहूँ का सवाल है तो मैं तो किसानों को यही कहूँगा कि परंपरागत विधि छोड़ करके जो भी वैज्ञानिक विधि है, किसान उस विधि को अपनाए। सबसे पहले पहले क्या होता था कि बगवा विधि, छिटवा विधि जिसको हम लोग बोलते थे कि किसान जो है किसानों में खेतों में छींट देते थे बीज को, खाद को और जुताई दो या तीन बार जुताई करके पटा दे देते थे। लेकिन उसमें क्या होता था कि बीज भी ज़्यादा लगता था, किसान खाद भी ज़्यादा देते थे और जो सिंचाई देते थे इसके बावजूद भी उनको उचित जो उत्पादन होना चाहिए वो नहीं मिलता था। लेकिन अब क्या है कि अब बहुत सारी वैज्ञानिक विधियाँ आई हैं जो हम लोग बाद में चर्चा करेंगे उस पर। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अच्छी उपज लेने के लिए जो वैज्ञानिक विधि, उसमें सबसे पहले उत्तम बीज होना चाहिए, बीज की गुणवत्ता अच्छी होनी चाहिए। जिस सोर्स से आप बीज ले रहे हैं वो ज्ञात स्रोत होना चाहिए। तो अच्छी बीज अगर गुणवत्ता बीज मिलेगी तो निश्चित तौर पर उत्पादन बढ़िया होगा। और उसमें खाद, जो हम लोगों का रिकमेंडेशन है, जो अनुशंसा है खाद का प्रयोग, वो करना पड़ेगा। जो विधि है, अब हम लोग बोलते हैं कि ये विधि अपनाइए, मान लीजिए कि लाइन सोइंग, हम लोग कतार में कतार से बोलते हैं कि कतार विधि अपना करके आप अच्छी उपज ले सकते हैं। भगवा विधि या छींटा विधि को छोड़िए और कतार में लगाइए। इसके बाद भी और विधि आया है, जैसे जीरो टिलेज से एक मशीन है, ज़ीरो टिल कम फर्टी ड्रिल, उसमें खाद और बीज एक साथ गिरता है, उसमें अच्छी उपज। और एक आपसे इस कार्यक्रम के पहले आपसे चर्चा हो रही थी, आपने कहा था कि सुई विधि, सिस्टम ऑफ व्हीट इंटेंसिफिकेशन, गेहूँ सघनीकरण विधि। तो ये चार पांच वैज्ञानिक विधियां हैं जिसको किसान अपना करके और अच्छी उपज ले सकते हैं।
डॉक्टर साहब बहुत अच्छी जानकारी दे रहे हैं हमारे किसान भाई को। इस समय जब किसान भाई खेत की तैयारी कर रहे हैं तो पहले हल बैल होता था, हल बैल के माध्यम से कूड़ में भी लोग डालते थे और लाइन में सोइंग करते थे, लेकिन अब थोड़ा सा वैज्ञानिकता की ओर किसान भी उन्मुख हो गए हैं। अब गांव में बैल मिल नहीं रहा है, ट्रैक्टर से जुताई और बुआई हो रही है। तो जो ट्रैक्टर से बुआई होना है, वो बुआई करने का कौन सी मशीन है, क्या उस मशीन से बुआई करने पर किसानों को कितना लाभ मिलेगा, इसका बताइए।
बिल्कुल सही कहा आपने। अब हल बैल कहाँ मिलता है, खोजते रह जाइएगा, किसी भी गांव में आपको हल बैल नहीं मिलेगा। तो ज़्यादातर खेती हो रही है जो वो ट्रैक्टर के द्वारा हो रही है, जिसको आप मशीनीकरण बोल सकते हैं। और इसमें इस मशीनीकरण के चलते श्रमिकों की कम ज़रूरत पड़ रही है, समय की बचत हो रही है और ऊर्जा की बचत हो रही है, और ये मैं कहूँ पैसे की भी बचत हो रही है। तो ये मशीनीकरण के युग में निश्चित तौर पर ट्रैक्टर के द्वारा, और जैसा कि मैंने पहले भी इसका नाम बताया था, zero tillage cum ferti drill machine है। इस पर चर्चा बाद में करेंगे, लेकिन पहले मैं एक चर्चा करना चाहता हूँ कि अगर देखिए यहाँ पर क्या है, तीन तरह की परिस्थितियाँ होती है। गेहूं की जो खुद खेती हो रही है उसमें तीन तरह की परिस्थितियाँ बनती है। पहली परिस्थिति यह है कि जहाँ पर कोई भी सिंचाई की व्यवस्था नहीं है, जिसको हम लोग असिंचित बोलते हैं, तो असिंचित अवस्था में, और दूसरी अवस्था जो है सिंचित अवस्था में सामयिक, और तीसरी अवस्था जो है सिंचित और लेट, विलंब से, तीन अवस्था में किसान गेहूं को लगा रहे हैं। तो जो असिंचित अवस्था में किसान वो बिल्कुल भगवान भरोसे, वर्षा के भरोसे रहते हैं, उनके पास सिंचाई की कोई सुविधा नहीं है। तो अगर सिंचाई की सुविधा नहीं है, भगवान भरोसे हैं, तो निश्चित तौर पर उसमें जो बीज और खाद बहुत सोच समझ के देना पड़ता है। कहने का मतलब कि अगर मौसम साथ दे दिया, अभी तो साल दो साल से हम देख रहे हैं कि जनवरी फरवरी में अच्छी बारिश हो जा रही है, तो उसको वर्षा मिल जाने के चलते जो असिंचित भूमि में भी जो लगाया जा रहा है जिस किस्मों को, उससे अच्छी उपज मिल जा रही है। लेकिन जो असिंचित किस्में हैं, किसान क्या कर रहे हैं कि जो किस्में, जो वेराइटीज गेहूँ की बाज़ार में उपलब्ध है, उसी में से वो ये नहीं समझते हैं कि वो विलंब के लिए है, सामयिक है या असिंचित ज़मीन के लिए है। तो किसानों को ये ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि जो भी किस्म लगा रहे हैं, अगर असिंचित में वो लगा रहे हैं तो असिंचित किस्मों को ही लगाएँ। जैसे अच्छी असिंचित किस्मों के लिए है सबसे अच्छी वैरायटी जो हम लोगों ने अपने केंद्र पर भी जिसका प्रयोग किया है, सी तीन सौ छः, एच पी चौदह सौ तिरानवे, के अस्सी सत्ताईस, ये तीन चार किस्में जो हैं वो असिंचित अवस्था में बिल्कुल वर्षा नहीं हो तब भी बीस से बाईस क्विंटल आपको उपज दे देगा। तो सबसे पहले असिंचित अवस्था के लिए इन सारी किस्मों को ही किसानों को लगाना चाहिए। अब आए सिंचित सामयिक, जो समय पर, सामयिक मीन्स what, समय सामयिक मीन्स क्या? तो अभी देखिए, पहले हम लोग क्या बोलते थे कि 15 नवंबर से 15 दिसंबर तक ये सामयिक माने समय पर बुआई गेहूं को कर देना चाहिए 15 नवंबर से 15 दिसंबर तक। लेकिन अभी कुछ दिनों से जो हम लोग का रिसर्च चल रहा है या ए, उस आधार पर मैं कह सकता हूँ कि जो गेहूं की बुआई है अब एक नवंबर से हम लोग खुद रिकमेंड करें तीस नवंबर तक। एक नवंबर से तीन नवंबर को, तीस नवंबर को हम लोग सामयिक मान रहे हैं। किसान इसको ध्यान दे करके और उसमें जो किस्में हैं, जो चार पांच किस्में हैं जो हम लोग ट्रायल के तौर पर या रिसर्च में हम लोगों ने जो पाया है, उसमें एच डी सत्ताईस तैंतीस, एच डी अट्ठाईस चौबीस, एच पी सत्रह सौ इकतीस, एच पी सत्रह सौ इकसठ, ये सारी जो किस्में हैं, एच यू डब्ल्यू दो सौ छः, ये सारी जो किस्में हैं बहुत अच्छी किस्में हैं। किसान उसको लगाएं और कोशिश करें कि पंद्रह नवंबर तक लगा दें। अगर पंद्रह नवंबर तक लगा दें तो बहुत अच्छी उपज मिलेगी। और तीसरी अवस्था जो मैंने बताया था वो सिंचित और विलंब हेतु, मतलब तीस नवंबर के बाद अब हम लोग विलंब मान रहे हैं। पहले क्या था कि हम लोग दस दिसंबर के बाद जो खेती होती थी उसको हम लोग विलंब में कंसीडर करते थे, मानते थे। लेकिन अब हम लोग मान रहे हैं कि तीस नवंबर के बाद जो भी खेती हो रही है विलंब है। कुछ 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 जगहों पर मैं देख रहा हूँ कि अगर कोई लेट वेराइटी लगाया है, चाहे लॉन्ग ड्यूरेशन धान की किस्में लगाई गई है, उस कंडीशन में हम लोग देखते हैं कि धान की कटनी दस दिसंबर तक हो रही है। कहीं कहीं पर, कहीं कहीं चौर जैसा एरिया है जहाँ पानी जमा रहता है, तो पानी जो है वहाँ से जो जल जमाव है, जल जमाव की स्थिति है वो दस दिसंबर या पंद्रह दिसंबर के बाद जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में वैसी कोई भी किस्म नहीं लगानी चाहिए जो लंबी अवधि की और सामयिक के लिए हो। हमेशा किसानों को ये देना चाहिए। उसके लिए हम लोग क्या बोलते हैं कि एक वैरायटी जो विलंब के लिए है पी बी डब्ल्यू तीन सौ तिहत्तर, अगर और बहुत विलंब हो पंद्रह दिसंबर के बाद आप लगा रहे हैं तो एक वैरायटी है डी बी डब्ल्यू चौदह, ये बहुत अच्छी वैरायटी है, ये अच्छी उपज दे रही है। तो पहले तो आपको किस्मों का ध्यान रखना होगा, समय का ध्यान रखते हुए आप किस्म का चुनाव करें और तब अपने खेत में उस किस्म को सही तरीके से लगाएँ।
हाँ डॉक्टर साहब, आपने सही जानकारी दी है किसान भाइयों को कि जैसे प्रभेद के बारे में, समय के बारे में बताया, उसी तरह हमको लगता है कि किसान भाई को ये भी ध्यान रखना चाहिए कि उसकी भूमि की प्रकार किस पर, ऊँची है, नीची है, गहरी है, चौर वाली है, क्या है, तो उसके हिसाब से भी वो प्रभेद का चयन कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, इसमें प्रभेद के चयन की बात आप कर रहे हैं तो हमारे किसानों की आम समस्या रहती है रबी के मौसम में कि उसको बीज सही नहीं मिल पाता है और सही जगह से नहीं मिल पाता है। तो क्या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय बीज मुहैया कराती है?
यूनिवर्सिटी के अंतर्गत, विश्वविद्यालय के अंतर्गत फार्म है, उस फार्म में बीज उत्पादन कार्यक्रम भी चलता है और उसका निदेशालय ढोली में, तिरहुत कृषि महाविद्यालय ढोली में अवस्थित है। वहाँ पर जितने भी इम्प्रूव्ड वैरायटीज हैं, विकसित किस्में हैं, वो धान की हो, गेहूँ की हो और दलहनी फ़सलें, तिलहनी फ़सलें, ये सारी फ़सलों की वहाँ पर बीज उपलब्ध होती है। यहाँ मसाला फ़सलों के भी, आलू की भी, ये सब फ़सलों को भी वहाँ पर बीज उपलब्ध होता है। तो मैं निश्चित तौर पर किसान भाइयों से आग्रह करूँगा कि आप, अगर आपको बीज लेना है, जिस किस्म का बीज लेना है, आप तिरहुत कृषि में महाविद्यालय के अंतर्गत जो बीज निदेशालय ढोली में है वहाँ पर आकर के संपर्क करें और जो भी उन्नत किस्में हैं, मैं जितनी उन्नत किस्मों का नाम लिया हूँ, मुझे उम्मीद है कि सारी किस्में हमारे बीज निदेशालय में उपलब्ध है और बिल्कुल उचित दाम पर और उसकी उचित गुणवत्ता, जिसकी गुणवत्ता अच्छी नहीं होती है, हम लोग उसको रिजेक्ट करते हैं, नॉन सीड में डाल देते हैं। तो बिल्कुल सही गुणवत्ता वाली बीज हम लोगों के बीज निदेशालय डोली में उपलब्ध है और किसान वहाँ से संपर्क करके और आकर के उस बीज को ले सकते हैं।
डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने बताया बीज की बात, लेकिन जब बीज की बुआई की बात करते हैं तो उससे पहले खेत की तैयारी करते हैं हमारे किसान भाई। तो खेत की तैयारी में जो उर्वरकों का प्रबंधन है, खाद पानी देना है, तो किसान सही मात्रा नहीं, एक दूसरे का देखा देखी गाँव में वो अगर जितना दिया उससे अधिक डाल करके चाहते हैं कि अधिक उपज लें, तो संतुलित मात्रा में उर्वरकों का कैसे प्रयोग करें, जरा इसके बारे में भी बताइए।
बिल्कुल अच्छी उपज लेने के लिए जो भी अनुशंसित, जो हम लोगों का रिकमेंडेड डोज है फर्टिलाइज़र का, खाद का या उर्वरक का, उसका प्रयोग निश्चित तौर पर करना चाहिए। क्योंकि किसी भी फ़सल का एक यील्ड पोटेंशियल होता है। मैक्सिमम आप मान लीजिए कि गेहूँ का हम एच डी सत्ताईस तैंतीस किस्म लगा रहे हैं, जिसका यील्ड पोटेंशियल पचास क्विंटल प्रति हेक्टेयर है, लेकिन किसान उतना नहीं ले पाता है। वो उसको वहाँ तक लेने के लिए किसान को वो सही बीज का होना ज़रूरी है, सिंचाई का होना ज़रूरी है और उर्वरक प्रबंधन का सही रूप में होना बहुत ज़रूरी है। मैं एक चीज़ किसान भाइयों से कहना चाहता हूँ कि केवल रासायनिक खाद दे करके बहुत अच्छी उपज नहीं ली जा सकती है।
जब तक आप कार्बनिक खाद का अपने खेतों में प्रयोग नहीं करेंगे, तब तक बहुत अच्छी उपज आपको किसी भी फ़सल का, मैं कल गेहूँ की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी फ़सल की अच्छी उपज नहीं मिलेगी। इसलिए बहुत ज़्यादा ध्यान किसानों को देने की ज़रूरत है कि आप अपने खेत में कार्बनिक खाद का, कार्बनिक खाद कहने का मतलब कि गोबर की सड़ी हुई खाद, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, नीम की खली, करंज की खली, महुआ की खली, अंडी की खली, जिस खली को मवेशी नहीं खाता है, वो सारे उस ये सब का उपयोग करने की ज़रूरत है। अगर ये सारी चीज़ें आप अपने उपयोग में लाएँगे तो निश्चित तौर पर आपके खेत में जीवांश की मात्रा, जीवांश की मात्रा बढ़ेगी और जीवांश की मात्रा बढ़ेगी तो बहुत सारे सूक्ष्म जीव होते हैं जो इस मिट्टी में रहना बहुत ज़रूरी है। उस उस जीवों की संख्या बढ़ेगी और साथ साथ जो न्यूट्रिएंट है, जिसको पोषक तत्व हम लोग बोलते हैं पौधों के लिए, जितने भी आवश्यक पोषक तत्व हैं उससे पौधों को मिलेगी। हाँ, अगर इन सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, जैसे कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, हम लोग बोलते हैं कि खेत तैयारी के समय 200 क्विंटल गोबर की सड़ी हुई खाद कंपोस्ट का व्यवहार कीजिए। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट हो तो कम से कम 100 क्विंटल प्रति हेक्टेयर वर्मी कंपोस्ट का व्यवहार कीजिए। हम उसी तरह बोलते हैं कि खली, खली का भी व्यवहार आप 100 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक कर सकते हैं, लेकिन किसानों को इतना देना वो एक बार में संभव नहीं हो पाता है क्योंकि वो उसके पास उपलब्ध नहीं है। हाँ, गोबर की सड़ी हुई खाद किसान दे सकते हैं। अगर कोई भी जागरूक किसान है, मैं उनसे यही अनुरोध करूंगा कि अगर आपके पास मवेशी है, सड़ा गला सड़ने गलने लायक चीज़ है आपके पास, खलिहान का अवशेष जो बच जाता है, खेत का अवशेष बचता है, उसको कंपोस्ट बनाने में प्रयोग करें और अधिक से अधिक अपने घर पर ही कंपोस्ट बनाएं और उस, उस, उसका प्रयोग अपने खेत में करें। अगर 200 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, एक हेक्टेयर में 200 क्विंटल सड़ी हुई गोबर का खाद का प्रयोग करते हैं तो रासायनिक खाद की मात्रा बहुत कम हो जाएगी। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो गेहूं के खेत, गेहूं की फसल के लिए जो खाद की अनुशंसा है उसमें नेत्रजन 120 केजी प्रति हेक्टेयर, फास्फोरस 60 केजी प्रति हेक्टेयर और 40 KG muriate of potash potash की अनुशंसा की गई है। मैं नेत्रजन तत्व के तौर पर ये बोल रहा हूँ। अगर आप मान लीजिए कि यूरिया के तौर पर, डीएपी के तौर पर, सिंगल सुपर फॉस्फेट के तौर पर, तो आपको गणना करके ये निकालना होगा कि मैं इतना खाद दूंगा तो हमको इतना नेत्रजन, फास्फोरस और पोटास मिलेगा। तो 120 60 40 एनपीके ये अनुशंसित है। अगर अब तो ये भी देखा जाता है कि कहीं कहीं जिंक की कमी का लक्षण भी गेहूं की फसलों पर देखा गया है। अगर जिंक की कमी का लक्षण आपको दिख रहा है तो बुआई के समय ही हम लोग बोलते हैं कि खेत की अंतिम तैयारी जब कर रहे हैं, जिस समय कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट का व्यवहार कर रहे हैं खेत में, उसी समय जिंक सल्फेट 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के दर से अपने खेतों में व्यवहार कर दें, मिट्टी में मिला करके और पट्टा दे दें। अगर धान और फसल प्रणाली आपके यहाँ चल रहा है, अगर आप धान में जिंक सल्फेट का व्यवहार किए हैं तो मैं आपको इतना बताना चाहूँगा कि फिर गेहूँ में आपको उस जिंक सल्फेट देने की ज़रूरत नहीं है। वो धान में जो दिए हैं वहीं गेहूँ में भी उसका वो वो पौधा को मिल जाएगा। इसलिए लेकिन और भी बहुत सारे तत्व जो हैं उसकी कमी देखी जा रही है, जैसे जिंक के बाद बोरन, आयरन, मैग्नीज, ये सब और भी सूक्ष्म तत्व हैं, उसकी भी कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सब की कमी भी देखा जा रहा है। इसका कारण ये है कि आप रासायनिक खाद का व्यवहार है, ठीक है, जो रासायनिक खाद आपने दिया, यूरिया, फॉस्फेट, पोटास मिल गया, लेकिन सूक्ष्म तत्व पौधों को नहीं मिलता है। सूक्ष्म तत्व अगर ये मैं कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट का व्यवहार करते हैं, खली का व्यवहार करते हैं, अगर मान लीजिए कि हरी खाद की का व्यवहार आप अपने खेत में कर रहे हैं, मूंग की खेती कर रहे हैं, हरा भाग को पलट देते हैं, मिट्टी में सड़ने के लिए छोड़ देते हैं, तो कुछ सूक्ष्म तत्व उसमें मिल जाता है। तो इसलिए आप अगर इन सारी चीज़ों का व्यवहार करते हैं तो ऊपर से सूक्ष्म तत्व के लिए कोई भी न्यूट्रिएंट सप्लाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको।
डॉक्टर साहब, ये तो रही उर्वरक की बात। अभी नई टेक्नोलॉजी में कई ऐसे किसान हैं या हमारे आप जैसे वैज्ञानिक लोग सुझाव देते हैं कि कुछ उर्वरक ऐसे हैं जो खेतों में डालने के बाद पौधा पूरी मात्रा में अवशोषित उसको नहीं कर पाते हैं, नहीं ले पाते हैं, तो उनके लिए शायद पीएसबी या इस तरह के कई ऐसे चीज़ें हैं जो आ गए हैं मार्केट में, और अगर किसान भाई उसका प्रयोग करेंगे तो कितना लाभ मिलेगा उनको?
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, बहुत अच्छा सवाल किया आपने कि हम लोग बहुत सारे खाद जो प्रयोग करते हैं, खास करके किसान भाई जो खाद का प्रयोग करते हैं, उसको जितना समुचित उपयोग पौधों को करना चाहिए नहीं कर पाता है पौधा। तो इसके लिए और पौधा भी नहीं कर पाता है और ऐसा जो मिट्टी में पड़ा रहता है। खास करके उसमें हम लोग फास्फोरस की बात करते हैं। फास्फोरस का जो व्यवहार हम लोग जैसे सिंगल सुपर फॉस्फेट डीएपी के तौर पर या और भी ट्रिपल सुपर फॉस्फेट के तौर पर जिसका व्यवहार करते हैं, उसको बहुत सारा उसमें जो है सोलुबलाइज नहीं हो पाता है, घुलनशील नहीं होता है, वो वो मिट्टी में सच पड़ा रहता है। तो मार्केट में जैसा कि आपने कहा कि फॉस्फो सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया एक तरह का जीवाणु है, वो बैक्टीरिया है, और वो बैक्टीरिया अगर उसको मिला देते हैं मिट्टी में दे देते हैं, और कभी-कभी बीज के साथ भी हम लोग बीजोपचार करके उसी पीएसबी से मिट्टी में डलवा देते हैं या मिट्टी में डलवा देते हैं सीधा, तो निश्चित तौर पर जो आप सिंगल सुपर फॉस्फेट या डीएपी यूज कर रहे हैं उस उसमें जो फास्फोरस है उसका बिल्कुल समुचित रूप में पौधा उसका सदुपयोग करता है। तो मैं ये सलाह दूंगा किसान भाइयों को कि बाज़ार में जो भी इस तरह के सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया जो उपलब्ध है वो फास्फोरस के, अब तो पोटास के केस में भी आ गया है, तो अगर और भी है, मान लीजिए कि एजोस्पिरिलियम है, और एजेटोबैक्टर है, वो नाइट्रोजन प्रोवाइड करता है पौधों को, एक तरह से न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है वो। तो इस सारी चीज़ों को जो जीवाणु खाद हो या ये फॉस्फोसोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया हो या सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया हो, इसका निश्चित तौर पर किसान उसका सदुपयोग करें और निश्चित तौर पर उनको अच्छी उपज मिलेगी।
डॉक्टर साहब, जैसे कि उर्वरक की बात कर रहे हैं, लेकिन गेहूं के उत्पादन में आप वैज्ञानिक लोग बताते हैं कि इसमें जल की बहुत ही आवश्यकता होती है।
बिल्कुल बिल्कुल सही।
जैसे कि जल की जो आवश्यकता है वो स्टेज बाय स्टेज है, एक साथ अगर सिंचाई कर देने से काम नहीं चलेगा। तो कब और कितनी मात्रा में जल चाहिए पौधों को ताकि उत्पादन सही प्रकार से किसानों को मिल सके और उनका लागत भी कम से कम उसमें लगे, इसके बारे में बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल। पानी की मात्रा और उसका समय दोनों बहुत ज़रूरी है। कहा जाता है कि रबी फसल में, रबी कोई भी रबी फसल हो, वो पानी सूंघता है, पीता नहीं है। तो सबसे पहले तो ये ध्यान देना होगा कि खेत ऐसा इस तरह से सिंचाई करे गेहूं में कि खेत में पानी नहीं लगे, वो सिंचाई करने के बाद उसको मिट्टी कम्प्लीटली ऑब्जर्व कर ले, जल जमाव की स्थिति नहीं बनी। पहला चीज़ ये है, मैं किसानों को बोलूँगा कि ये ध्यान देने की ज़रूरत है, वो जिस विधि से कर रहा हो, क्योंकि अभी भी फ्लड इरिगेशन ही बहुत ज़्यादा चल रहा है, बहुत दूसरा को कोई मेथड चल नहीं रहा है। नहरी क्षेत्र है तो नहरी क्षेत्र में तो ठीक है, नहर से लोग इरिगेशन कर दिया, खोल दिया, खेत में जा रहा है तो जा रहा है, कितना पानी जा रहा है इस पर ध्यान लोग नहीं देता है, चला गया तो चला गया। और ऐसे बोरवेल वगैरह से भी जो लोग करते हैं तो वो थोड़ा सा ध्यान देते हैं कि ज़्यादा पानी नहीं हो। तो मेरा कहना है कि अगर भारी मिट्टी है, मिट्टी भी बहुत तरह की है हमारे यहाँ, भारी मिट्टी है या बलुआही मिट्टी है या दोमट मिट्टी है, तो मिट्टी के अनुसार ही पानी देने की ज़रूरत है। बलुआही मिट्टी आप कितना भी पानी दीजिएगा, दो घंटा के बाद जाइएगा, सारा जो है पानी परकोलेट करके नीचे चला जाता है। भारी मिट्टी है उसको जल ग्रहण क्षमता जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, वो मिट्टी को ऑब्जर्व करता है, ऑब्जर्व करता है तो उसमें बहुत ज़्यादा पानी दीजिएगा तो बहुत दिन तक पानी को पकड़े रहेगा। तो मिट्टी के अनुसार ही आपको सिंचाई देने की ज़रूरत है। और कितनी बार सिंचाई कब कब देना चाहिए ये बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग गेहूं में जनरली तीन से चार जो सिंचाई है वो बताते हैं किसानों को। अगर किसानों के पास सुविधा उपलब्ध हो तो कम से कम तीन या चार सिंचाई दे। पहली सिंचाई हम लोग बोल बताते हैं जो बहुत ज़रूरी है, वो रूट इनिशिएशन से, क्राउन रूट जिसको बोलते हैं, शीर्ष जड़ जिसमें निकलता है, वो स्थिति आती है बीस से इक्कीस दिन के बाद। गेहूं लगाने के बीस से इक्कीस दिन के बाद पहली सिंचाई उस समय बीस इक्कीस दिन के अंतर्गत जरूर दे देना चाहिए। दूसरी सिंचाई जो है हम लोग बोलते हैं कल्ला निकलने की अवस्था, अगर सात चार सिंचाई किसान देना चाहता है तो अगर पास उसके पास रिसोर्सेज उपलब्ध हो, सोर्स उपलब्ध हो तब। दूसरी है चालीस दिन के बाद, चालीस से पैंतालीस दिन के बाद दूसरी सिंचाई जिसमें कल्ला निकलता है, टिलरिंग होता है। तीसरी सिंचाई गाभा अवस्था में हम बोलते हैं जो जनरली साठ से सत्तर दिन के बीच आता है। और चौथी वो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको क्रिटिकल स्टेज हम लोग बोलते हैं, जिसमें दूध बनता है, दाना में जिस समय दूध बनता है वो स्थिति आती है किसी किसी वो देखिए, अगर लॉन्ग ड्यूरेशन की वैरायटी है, शॉर्ट ड्यूरेशन की वैरायटी है या मीडियम ड्यूरेशन की, लंबी अवधि की है, मध्यम अवधि की है या कम अवधि का वैरायटी है, इस पर भी ये थोड़ा फ्लक्चुएट करता है। दूध की अवस्था अगर कम अवधि की कोई भी किस्म है तो हो सकता है पचहत्तर से अस्सी दिन में आ जाए। थोड़ी लंबी ड्यूरेशन की जो वैरायटी होती है, मान लीजिए कि जो 130 135 दिन में होता है, उसमें दूध की अवस्था पंचानवे से सौ दिन में आता है। तो लेकिन दूध वाली अवस्था में एक सिंचाई जरूर पड़ना चाहिए। अगर चार सिंचाई दे रहे हैं, अगर मान लीजिए कि किसी किसान के पास एक ही सिंचाई देने की क्षमता है तो पहला सिंचाई जरूर है बीस से इक्कीस दिन में, जिसमें क्राउन रूट इनिशिएशन हम लोग बोलते हैं, इसमें शीर्ष जड़ निकलता है। अगर दो देना चाहता है तो एक जिसमें जड़ क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज, पहला स्टेज बीस इक्कीस दिन और दूसरा जिसमें दूध बनता है दाना में उस समय। अगर तीन सिंचाई देना चाहता है किसान तो पहला बीस इक्कीस दिन में, दूसरा कल्ला निकलने के समय में और तीसरा जो है वही दूध बन, दाना में दूध बन रहा उस समय। और अगर चार सिंचाई देना तो जैसा मैंने आपको बता दिया कि क्राउन रूट इनिशिएशन जो सिर्फ जड़ निकलता है उस समय, कल्ला निकलते समय, गाभा निकलते समय और दाना में दूध बन रहा है उस समय, ये चार सिंचाई देना चाहिए। सिंचाई की मात्रा मैंने बता दिया, किसानों के पास कोई मापक यंत्र नहीं होता है, लेकिन इतना किसान जरूर समझता है कि ज़्यादा पानी खेत में नहीं जाए। आप देखोगे किसान मेरे पास समस्या लेके आते हैं, जहाँ पर पानी जम जाता है वहाँ का पौधा पीला पड़ जाता है, क्योंकि फिर वहाँ पर पानी स्टेगनेशन के चलते एरेशन नहीं होता है और पौधा न्यूट्रिएंट नहीं अपटेक कर पाता है, नहीं ले पाता है और ये प्रॉब्लम हो जाती है कि पौधा पीला पड़ना शुरू। इसीलिए गेहूं के खेत में पानी बिल्कुल नहीं जमना चाहिए, इस तरह से किसानों को पानी देना चाहिए खेत में।
किसान भाइयों, ये थे डॉक्टर एस एन सिंह, वरीय वैज्ञानिक, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा। इन्होंने वैज्ञानिक विधि से गेहूं की खेती करने के बारे में बहुत ही अच्छी जानकारी दी। हम समझते हैं कि आने वाले समय में आप इनके बताए हुए उपाय को अपना करके अगर गेहूं की खेती करते हैं तो अच्छा उत्पादन मिलेगा, अच्छी आमदनी होगी। डॉक्टर साहब हमारे कार्यक्रम में आया, किसान भाइयों को आपने बहुत अच्छी जानकारी दी, आपका हार्दिक अभिनंदन करते हुए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, आपको भी बहुत बहुत।